हेलो गाईज, वेलकम तो अलो फ्यू, आज की इस वीडियो लक्षे में में मुलाँ कॉंप्लेक्स नंबर के एक बहुत इंपॉर्टन कॉस्चिन जो कि अपने 11-12 के कॉंप्लेक्स नंबर चैप्टर में देखा होगा, है ना बट मैं इस कॉस्चिन को आपको साइंटिफी कैलकुलेटर के हल्प से करनी को बताऊंगा, जो स्टुएंट्स गेट पेपर दे रहे हैं इस तरही कॉस्चिन्स आपके नुमेरिकल पार्ट में देखने को मिलते हैं, ओके तो यह हमारे कुछ स्टैप्स है कि यह जब आप साइ एक्चली आपने 11-12 के जो टॉपिक्स हैं, कॉपिक्स नुमेर के टॉपिक हैं उसमें आपने इसे एक सिस्टेमाटिक मैथर्ड, सिस्टेमाटिक वे के मैथर्ड से सॉल्ब किया होगा, ओके कि I think you know about that, अगर आपको ना आता हो तो देखते हैं, अगर नेक्स्ट वीडियो में हमसे के तुम्हें बना दूँ, बद आज आपन साइंटिफिक अलबूटर के हैप से से सॉल्ब करना देखते हैं, so first step में आपने का करना है, कि mode then click to for the complex, okay, why we use complex for the eta value, you know, see I value के use के लिए आपने complex value का use करते हैं, okay, then type, देखते हो, type करना है, then shift plus, then you obtain what, magnitude, okay, then press equal to, okay, अगर आप press equal to, इंटर करते हो, तो आपको magnitude मिलता है, अगर आप again shift, then equal to, इंटर करते हो, तो आपको angle मिलता है, okay, so, यह बाद देखे हैं से, so, first enter mode, sorry, open mode, then 2, okay, complex은 थिक कर लिया, था, यह लिए बाद देखेते हो, एंडर थीक्र तो आ थैथ, जब टेखेते हैं, then shift plus okay shift then plus okay कुछ ऐसा आईगा फिर shift plus के बाद मैंने बोला था press equal to उचले एक्वाल टो इंट्र करते है यह आफका magnitude आप यह ठीक है magnitude के बाद आप shift equal to करो के तो आपको एंगल में दे ना तो ये मेरा shift फिर मेरा रहा, equal to वे रामा थाया थीक है so I hope का कॉछनी सावच में आढ़ भाद में रहा है so best of luck for examinations okay सब्सक्रा के बाद गँपाइ and have a nice day thanks for watching झाल झाल झाल